माननिये पुदानमंती जी माननिये तक्षम होदाए आज मैं आपके बीच देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ट और एतिहासिक विशय पर जानकारी देने के लिए विशेश तोर पर उपस्थित हूँ ये विशय करोडों देश वासियों की तरह ही मेरे रुदय के भी करीब है और इस पर बात करना मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य समझता हूँ ये विशय स्री राम जन्व भूमी से जुड़ा हूँ ये विशय है आयोध्या में स्री राम जन्मस्खली पर भगवान स्री राम के भग्य मंदीर के निर्मान से जुड़ा हूँ माननी अध्यक्ष महोदय नव नवंबर दोहजार उन्नीस नव नवंबर दोहजार उन्नीस को मैं करतारपूर साहब परिडोर के लोकारपन हेतू पंजाब में था गुरु नानक देव जी का पांसो पचासवा प्रकाश परव था बहुत ही पवित्र वातावरन था उसी दिव्य वातावरन में मुझे देश की सरवोच्छ अदालत वरा राम जन्म भूमी विशे पर दिये गए आईतियासिक फैसले के बारे में पता चला था इस फैसले में माननिय सरवोच्च न्यायले ने कहा था किस्वी राम जन्म भूमी के विवादित स्थल के भीतरी और बाहरी आंगन पर राम लला गिराजमान का ही स्वामित्व है माननिय उच्चतम न्यायले ने अपने आदेश में ये भी कहा था कि केंद्र और राज्य सरकार आपस में परामश करके सुन्नी सेंट्रल वकप बौर को पांच एकर जमीन आवंटित करें मानिय अद्र जी मुझे आज इस सदन को पूरे देश को ये बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि आज सुबर केंद्रिय मंत्री मंडल की हुई बैठक में सुप्रिम कोड के आदेशों को ध्यान में रखते हुए इस दिशा में महत्वपून निर्णे लिये गए हैं मेरी सरकार ने सुप्रिम कोड के निर्देशानुसा स्री राम जन्मस्थली पर भगवान स्री राम के भग्य मंदिर के निर्मान के लिए और इस से सम्मंदित अन्य विशाओं के लिए एक ब्रहद योजना तैयार की है सुप्रिम कोड के आदेशों के अनुसार एक स्वायत्त ट्रस्क स्री राम जन्मभूमी तिर्टक्षेत्र ट्रस्का नाम होगा स्री राम जन्मभूमी तिर्टक्षेत्र स्री राम जन्मभूमी तिर्टक्षेत्र का गठन करने का प्रस्ताव पारिज किया गया है ये ट्रस्ट अयोध्रा में भगवान स्री राम की जन्मसली पर भग्य और दिव्य स्री राम मंदिर के निर्मा और उससे सम्मंदित विशो पर नेने लेने के लिए पूर्ण रुप से स्वतंत्र होगा माननिय सर्वोच अदालत के आदेश अनुसार गहन विचार विमर्ष और समवात के बाद अयोध्या में पांच एकर जमीन सुन्नी वकप बोड़ को आवंटित करने का अनुरोष उत्तर प्रदेश सरकार से किया गया इस पर राज सरकार ने भी अपनी सहमति प्रदान कर दी है मानिय अद्यक जी भारत की प्राण वायू में भारत के आदर्शों में भारत की मर्यादाओं में भगवान सी राम की महत्ता और अयोध्या की एक्यासिक्ता से अयोध्या धाम की पवित्रता से हम सभी भली भाकी परिचीत है अयोध्या में भगवान सी राम के भगवे मंदिर के निर्मान वरतमान और भविश्व में राम लला के दर्शन करने के लिए आने वाले प्रदालों की संख्या और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा एक और महत्वपून निर्णे लिया गया है मेरी सरकार ने फ्रैसला किया है कि अयोध्या कानून के तहट अधिग्रुहित संपौन भुमी जो लगवग 67.703 एकड है और जिसमे भीतरी और बहरी आंगन भी सम्मिलीद है उसे नवगठीत स्री राम जन्वभूमी तीर्त छेत्र को हस्तार्न तरीक किया जाए मानियद देश महोदय नव नवंबर को राम जन्वभूमी पर फैसला आने के बाद सभी देश वासियों ने अपनी लोकसंत्रिक व्यवस्ताओं पर पूर्ण विश्वाद जटाते हुए बहुती परिपक्पता का उदाहरन दिया था मैं आज सदन में देश वासियों के इस परिपक्प व्यवार की बूरी बूरी प्रसंशा करता हूँ मायने देश से हमारी संस्क्रिती हमारी परंपराई हमें वसुधय कुटुम कम और सरवे भवन्तु सुकिनः का दर्शन देती हैं इसी भावना के साथ आगे बढ़ने की प्रेड़ा भी देती हैं हिंदुस्तान में हर्पंत के लोग चाहे वो हिंडू हो, मुस्लिम हो, सीख हो, इसाई हो, बवद, पार्शी और जैन हो हम सभी एक ब्रहत परिवार के ही सदस्य है इस परिवार के हर सदस्य का विकास हो वो सुखी रहे, स्वस्त रहे, सम्रुद्ध बने, देश का विकास हो इसी भावना के साथ मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चल रही आईए, इस एतिहासिक छण में हम सभी सदस्य मिल कर अयोध्या में, स्री राम धाम के जिर्णोधार के लिए बग्वे राम मंदिर के निर्वान के लिए एक स्वर में अपना समर्थन दे प्रश्णकाल, प्रश्ण संक्या फूर्टीवन टियार बालू जी, माने मंत्री जी सभी एड़्जों में स्री निकाल में बुलाऊंगा, मैंने भोल दे ना वो स्री निकाल में